की बात की जाए तो अब तक चौवालीस दशमलव तीन आठ फीसद मतदान हुआ है। तो वहीं अभी भी और फीसद जो मतदान है वो बढ़ने की उम्मीद जताई जा रही है, क्योंकि अभी भी तीन घंटे बल्कि बतौर ढाई घंटे अभी बचे हुए हैं और लगातार अभी जो ये मतदान फीसद है इसके अंदर इजाफे की उम्मीद जताई जा रही है। तो विधानसभा उपचुनाव है, सुबह सात बजे से सात सीटों पर जो मतदान है वो शुरू हो चुका है। शाम छह बजे तक मतदान रहने वाला है और बता दें अभी जो मतदान है वो तमाम सीटों से इनका फीसद, इनका प्रतिशत सामने आने लगा है। दौसा की बात की जाए तो चौवालीस दशमलव तीन आठ फीसद यहाँ पर वोटिंग हुई है और अभी जो ये मतदान का फीसद सामने आ रहा है, ये वोटिंग परसेंटेज ये और बढ़ सकता है, इसके आसार जताए जा रहे हैं। तो वहीं सुरक्षा को लेकर भी तमाम इंतजाम किए गए हैं। सुबह से ही यहाँ पर वोटिंग में लंबी कतारें देखने को मिल रही हैं और उम्मीद ये जताई जा रही है कि जो मतदान फीसद है वो और बढ़ेगा। दौसा में चौवालीस दशमलव तीन आठ फीसद वोटिंग हो चुकी है और ये वोटिंग परसेंटेज के और ज्यादा बढ़ने की उम्मीद है।
यार वो उसमें कितना दस बजे से बंद होता है क्या?
तो वहीं इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है, आपको बता दें इस वक्त की बड़ी खबर, प्रदेश में दोपहर तीन बजे तक बावन दशमलव दो आठ फीसद मतदान हुआ है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां सलूम्बर में अड़तालीस दशमलव तीन शून्य फीसद मतदान हुआ है, चौरासी में पचपन दशमलव दो आठ फीसद मतदान। तो इसके अलावा बात की जाए देवली उनियारा की, उनचास दशमलव आठ दो फीसद और रामगढ़ में दोपहर एक बजे तक साठ दशमलव सात चार फीसद मतदान हुआ है। सबसे ज्यादा जो वोटिंग है वो इस वक्त रामगढ़ में देखी जा रही है। तो बात करें मतदान की तो जो कुल मतदान अभी इन साठ सीटों पर हुआ है बावन दशमलव से ज्यादा हो चुका है फीसद। और ऐसे में यहाँ पर देखा जाए तो झुंझुनू में उनचास दशमलव सात चार फीसद वोटिंग हो गई है। इसके अलावा दौसा में चौवालीस दशमलव तीन आठ फीसद मतदान हुआ है। सबसे ज्यादा वोटिंग रामगढ़ में दोपहर एक बजे तक अंकित की गई है। प्रदेश में लगातार सुबह सात बजे से ही वोटिंग जारी है और तस्वीरें देखिए, मतदान केंद्रों के बाहर लंबी कतारें लगी हुई है। मतदाता यहाँ पर अपने मत का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो सलूम्बर से अड़तालीस दशमलव तीन शून्य फीसद, इसके अलावा झुंझुनू से उनचास दशमलव चार सात फीसद वोटिंग हुई है और देवली उनियारा की बात की जाए तो उनचास दशमलव आठ दो फीसद, दौसा से चौवालीस दशमलव तीन आठ फीसद वोटिंग परसेंटेज सामने आ रहा है। रामगढ़ में दोपहर एक बजे तक साठ दशमलव एक सात फीसद जो मतदान है वो हुआ है। सबसे ज्यादा रामगढ़ में अब तक मतदान हुआ है और अभी तक प्रदेश में देखा जाए तो बावन दशमलव आठ छह फीसद वोटिंग, दो आठ फीसद वोटिंग, माफ कीजिए, ये दोपहर तीन बजे तक, दोपहर तीन बजे तक हो चुकी है। तो वहीं अभी जो ये कुल मतदान फीसद यानी कि जो ये वोटिंग परसेंटेज सामने आ रहा है, इसके और बढ़ने के आसार हैं। शाम छह बजे तक वोटिंग होनी है और दोपहर तीन बजे तक का जो वोटिंग परसेंटेज है इसका आंकड़ा सामने आ चुका है। बतौर तमाम क्षेत्रों से यहाँ पर वोटिंग परसेंटेज सामने आ रहा है। पहले प्रदेश की बात किए तो कुल मतदान फीसद यहाँ पर बावन दशमलव दो आठ फीसद आ रहा है। सलूम्बर में अड़तालीस दशमलव तीन शून्य फीसद वोटिंग अब तक की जा चुकी है। तो इंडिया न्यूज में लगातार सबसे बड़ी कवरेज की जा रही है, पल पल की उपचुनाव से जुड़ी हुई अपडेट हम आप तक साझा कर रहे हैं। तो वहीं बात की जाए इस वक्त तक हुई वोटिंग की, मतदान की, तो यहाँ पर दोपहर तीन बजे तक के वोटिंग परसेंटेज सामने आ गए हैं। सलूम्बर से अड़तालीस दशमलव तीन शून्य तीन शून्य फीसद, तो वही देवली उनियारा से उनचास दशमलव आठ दो फीसद वोटिंग अब तक हो चुकी है। तो अगर पूरे प्रदेश में बात की जाए तो यहाँ पर बड़ा आंकड़ा आया है, लगभग हाफ परसेंटेज पूरा हो चुका है, पचास फीसद से ऊपर दोपहर तीन बजे तक वोटिंग की जा चुकी है। तो वहीं अभी ये आंकड़े और बढ़ सकते हैं, इसके साफ आसार जताए जा रहे हैं। बावन दशमलव दो आठ फीसद अब तक पूरे प्रदेश में इन सभी सात विधानसभा सीटों से वोटिंग की जा चुकी है। तो उपचुनावों से जुड़ी पल पल की अपडेट, सबसे बड़ी कवरेज इंडिया न्यूज राजस्थान आप तक पेश कर रहा है, जहां सभी सात सीटों पर हो रहे उपचुनाव की पल पल की खबर, पल पल की अपडेट आप तक इंडिया न्यूज राजस्थान लगातार साझा कर रहा है। फिलहाल इलेक्शन ब्रेकिंग बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां दोपहर तीन बजे तक 50% से ज्यादा वोटिंग हो चुकी है। जो वोटिंग परसेंटेज सामने आ रहा है वो पचास फीसद को यानी कि आधे को पूरा कर चुका है। तो वहीं अब भी, भी यहाँ पर छह बजे तक वोटिंग होनी है और जो ये आंकड़ा है वोटिंग परसेंटेज का फीसद मतदान, मतदान फीसद का अभी इसके बढ़ने की, बढ़ने के आसार जताए जा रहे हैं। तो प्रदेश में दोपहर तीन बजे तक बावन दशमलव दो आठ फीसद मतदान हो चुका है।